नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम इस वीडियो में 4 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें हम यहाँ डिस्कस करेंगे। So let's start. First question है, हाल ही में पूरी तरह से अक्षय ऊर्जा पर चलने वाला दुनिया का पहला बड़ा रासायनिक उत्पादन संयंत्र कहाँ बनाया गया है? ऑप्शंस हैं स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड या इंडिया। तो स्वीडन में पूरी तरह से अक्षय ऊर्जा पर चलने वाला दुनिया का पहला बड़ा रासायनिक उत्पादन संयंत्र बनाया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए स्वीडन सही है। स्वीडन की बात करें तो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम है। स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर स्टीफन लोफवेन हैं और यहाँ पर मुद्रा स्वीडिश क्रोना यूज़ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में महात्मा गांधी सेतु का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शंस हैं बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या गुजरात। तो हाल ही में बिहार में महात्मा गांधी सेतु का उद्घाटन किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए बिहार सही है। इसका उद्घाटन हमारे सड़क और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी ने किया है। इसे पटना और हाजीपुर को जोड़ने के लिए गंगा नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीती है? ऑप्शंस हैं Alexander Albon, Valtteri Bottas, Lewis Hamilton या लांस स्ट्रोल। तो British Grand Prix 2020 Lewis Hamilton ने जीती है। ये ब्रिटेन के हैं और ये मर्सिडीज़ के ड्राइवर हैं। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी लुइस हैमिल्टन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखियों की खोज की है? ऑप्शंस हैं शुक्र ग्रह, मंगल ग्रह, बुध ग्रह या बृहस्पति ग्रह। तो हाल ही में वैज्ञानिकों ने शुक्र ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखियों की खोज की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए शुक्र ग्रह सही है। एक अध्ययन में शुक्र ग्रह पर सैंतीस सक्रिय ज्वालामुखी संरचनाओं की पहचान की गई है। ये हमारे सौरमंडल का दूसरा ग्रह है। इसका अध्ययन स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में मैरीलैंड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट ऑफ जियोफिजिक्स के शोधकर्ताओं द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे इंग्लैंड का फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना गया है? ऑप्शंस हैं Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Jordan Henderson या जाबी अलोंसो। तो लिवरपूल के प्रीमियर लीग खिताब विजेता कप्तान जॉर्डन हेंडरसन को इंग्लैंड का फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी जॉर्डन हेंडरसन सही हैं। हेंडरसन ने इस सीज़न में अब तक 30 लिवरपूल के लीग मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने चार गोल किए हैं। ऑप्शंस में ये जो लियोनेल मेस्सी है, इनके बारे में मैंने अभी हाल ही में बताया था कि जो स्पेनिश लीग हुआ था, जिसे ला लीगा भी कहते हैं, इसके लिए इन्होंने रिकॉर्ड सातवीं बार गोल्डन बूट अवार्ड जीता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विद्यार्थी विज्ञान मंथन 2020-21 का शुभारंभ किसने किया है? ऑप्शंस हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, रमेश पोखरियाल निशंक, प्रकाश जावड़ेकर या अमित शाह। तो अभी हाल ही में हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने विद्यार्थी विज्ञान मंथन 2020-21 का शुभारंभ किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत एयर फाइबर सर्विसेज का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र। तो अभी महाराष्ट्र में संचार और आईटी राज्य मंत्री श्री संजय धोत्रे ने 2 अगस्त 2020 को अकोला में भारत एयर फाइबर सर्विसेज का उद्घाटन किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी महाराष्ट्र सही है। इससे ग्रामीण भागों सहित अकोला और वासिम जिलों के निवासियों को अब वायरलेस इंटरनेट कनेक्शन मिलेगा। ये ग्रामीण क्षेत्रों में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा और बीएसएनएल ग्रामीण क्षेत्रों में इस सेवा को प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में थुडुरु लिपारा के पहाड़ियों को जैव विविधता विरासत स्थल का दर्जा दिया गया है। ये किस राज्य में है? ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या आंध्र प्रदेश। थुडुरु लिपारा केरल के पहाड़ियां हैं जिन्हें जैव विविधता विरासत स्थल का दर्जा दिया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी केरल सही है। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन हैं और गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रोबिना एसटी दुनिया की सबसे उम्र दराज फ्लाइट इंस्ट्रक्टर एंड पायलट बनी हैं। ये किस देश की हैं? ऑप्शंस हैं फ्रांस, रसिया, यूएसए या ऑस्ट्रेलिया। रोबिना एसटी जो यूएसए की हैं, दुनिया की सबसे उम्र दराज फ्लाइट इंस्ट्रक्टर और पायलट बनी हैं। उत्तर ऑप्शन सी यूएसए सही है। ये निन्यानवे साल की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व संस्कृत दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस है एक अगस्त, दो अगस्त, तीन अगस्त या चार अगस्त। तो विश्व संस्कृत दिवस तीन अगस्त को मनाया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी तीन अगस्त सही है। विश्व संस्कृत दिवस हिंदू कैलेंडर में श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.